हलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग मैं डॉक्टर लोकेश देवे आपको फिर से वेलकम करता हूँ आपके अपने फेवरेट होमेपेथिक चैनल हेल्थ विथ होमेपेथी में फ्रेंड्स आज के एपिजोड में मैं आपको बताऊंगा कि क्या है होमेपेथिक डाइलूशन्स और क्यों होमेपेथिक डाइलूशन्स को डॉक्टर हैनिमेन ने इंक्लूड किया और किस तरह से वो बहुत ही जबर जस्त रिजल्ट देते हैं और साथ में डॉक्टर बरनेट का ट्वेंटी थर्ड रीजन्स एक बहुत ही रोचक किसा मैं आपको बताने वाला हूं कि जब होमेपेथिक मेडिसिन्स कैसे डॉक्टर हैनिमेन ने जब प्रैक्टिस शुरू की और अलोपेथिक चुकिए वह एक एमडी थे अलोपेथि में तो वह उस समय कि जब लगबग अलोपेथि स्टार्ट ही हुई थी और वह उसके जो प्रोसीजर्स थे उसको लेकर बड़े दुखी रहते थे तो उन्होंने उस समय प्राक्टिस लाइफ छोड़के और उन्होंने शुरू किया लिट्रेचर में लिखना चुकि वह बहुत अच्छे लिंग्विस्टिक थे लिखना का इफेक्ट जब किसी हेल्दी हुमन बिंग को देते तो उसको ठंड लगके बुखाराता है सिंकोना बार्क का और वही दवाई जो है वह मैलेरिया के वह ट्रीट्मेंट में यूज हो रही थी तो उनको वह चीज समझ में नहीं आई उन्होंने पहले सब से पहले पर एक्स्प्रीमेंट किया और वाकई जब कुछ दिन उन्हें लगातार सिंकोना बार्क ली तो उन्हें ठंड लगके बुखाराना शुरू हो गया तब उन्हें लगा कि यार यह तरीका जो है वह जो नाच्रूस नाच्रूस वी ऑफ क्योर है तो उन्होंने उसको सोचा कि क्योंने इसको लगबग हर बिमारी के उपियोग में लागू किया जाए अब उसके लिए उन्हें चाहिए थे वॉलेंटियर्स उन्होंने उनको इखटा किये और जब उन्होंने कुछ आर्दस मेडिसिन्स की इस तरह से स्टडी कर ली तो उन्होंने उसको प्राक्टिकल मे लेना यूज किया जब लोगों को ट्रीट्मेंट देना शुरू किया अब जब कुरूड ड्रग जो होती हैं कची ड्रग होती है वो जब पेशिंट्स को दियने लगे तो कुछ लोग ठीक हुए कुछ लोग अच्छे हो गए मगर कुछ लोगों को भेंकर एग्रैवेशन आ लगे कि प्रॉब्लम होने लगी जो बिमारी थी वो बढ़ती हुई दिखी तो वो उसको लेका थोड़े परिशान हुए और उन्होंने फिर कुछ और स्टुडी की पढ़ते रहे कहीं कहीं तो उनके दिमाग में एक आइडिया क्लिक किया कि क्योंना मेडिसिंस को थोड़ा ड कुछ समय और प्राक्टिकल करते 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 वो ठियोरी ओफ ड्रग डाइनमाजेशन लेकर आए जिसमें की मेडिसिंस को पोटेंसी इस तरह से बढ़ाई जाए उसको विवस्तित तरीके से मिक्स किया जाए एक सिस्टेमेटिक तरीका जिसमें उसको मिक्सिंग भी पावर भी बड़े तो उन्होंने उसको पोटेंटाइस किया और उसके बाद उन्होंने एक्स्परिमेंट्स समय किये और लगातार प्राक्टिकल करने के बाद उन्होंने यह नोटिस किया कि हाई डाइलूशन जो होते हैं वो भी उतने ही एफेक्टिव रहे और ज्यादा बहतर रहे कि जब उन्होंने बहुत सारी बिमारियों में बहुत जबरजस्त रिजल्ट देना शुरू किये तो समान से समान की चिकितसा यह हमारा जो नीचर्स लॉफ क्योर है उसके बाद डाइलूशन मेडिसिन को इतना कम किया जाए ताकि उनका कोई साइड इफेक्ट न ही मिले जितना हम एक क्रूड ड्रग में रहते हैं रीजन फॉर बिंग और होमेपेथ बाय डॉक्त बरनेट का हम रीजन जो है वह इसी पर बेस्ट है कि बहुत सारे लोग या बहुत सारे फिजीशन भी हाई डाइलूशन को एकसेप्ट नहीं करते हैं मगर मैं आपको हूं कि यह जो हाई डाइलूशन से यह बहुत ज्यादा एफेक्टिव होते हैं जैसा कि हम लोगों ने पिछले दिनों जो एक्जोस्टोसिस के केसिस जो ट्विंटीफर्स्ट रीजन है जिसमें एक्जोस्टोसिस में हेकलालावा मेडिसिन का उपयोग लगातार किया रहा ह जिसमें लोगों के और पेशिंट्स के एक्जोस्टोसिस जो एक्स्ट्रा ग्रोथ से ओवर ग्रोथ से उनको हेकलालावा की मदद से ठीक किया गया है उसी तरह से डॉक्टर बरनेट बताते हैं कि जो फॉसफोरस है वो एंटी हमरेजिक मेडिसिन है और कई तरह के ब्लेडि कर सकते हैं और उसके हम लोग बहुत अच्छे रिजल्ट देखते हैं आज का जो 23rd रीजन है डॉक्र बरनेट बताते हैं वो बताते हैं केस ऑफ क्रेनियल एक्जोस्टोसिस क्रेनियल मतलब हमारे सीर की जो हड़ी है वो बढ़ गई थी एक केस में और उसको उन्होंने औरम कि हमें ऐल के मैट की हम बात करें तो साइकोटिक मयाजम जो है जहां ओवरग्रोथ किसी परकार की होती है उसकी किंग मेडि़ है तो वो जिष्टो उसने पूरी तरह से जो क्रेनियल ओवर ग्रोथ थी उसको पूरी तरह से ठीक किया और ऐसे बहुत सारे ौर j cone अब तो साथ में लगातार जुड़ा हुआ हूं और आपको खुमेपिथी के बारे में अपडेट कर रहा हूं अगर आपने अभी तक भी मेरा इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाएं सब्सक्राइब करें लाइक करें और लोगों के साथ शेयर करें ताकि एक होमेपिथी के लिए जो अवेरनेस है हम उसे क्रियेट कर पाएं तिल देन सी यू सून नमश्कार